Hello everyone, welcome to our YouTube channel U V S classes. देखिए, आज हम करने वाले प्री बोर्ड एग्जाम 2021 का जो हमारा एक इन्वायरमेंट का पेपर है, जिसका पूरा नाम है पर्यावरण शिक्षा एवं आपदा प्रबंधन। इंग्लिश में इसका नाम है environmental education and disaster management. तो हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में एक जैसा ही करने वाले हैं, एक ही वीडियो में आपको दोनों आंसर से मिल जाएंगे। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हमारा क्वेश्चन है सही विकल्प, चूज द करेक्ट ऑप्शन। और उसका फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हमारा विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है? 5 जून, फिफ्थ जून, आप दोनों यहाँ पर लिखा है, देख सकते हैं। और उसके आगे सेकंड वाला क्वेश्चन है हमारा चिपको आंदोलन से संबंधित है, कौन है? सुंदरलाल बहुगुणा, जो कि इंग्लिश में भी यहाँ पर ब्रैकेट में लिखा हुआ है। देन थर्ड क्वेश्चन है विश्व वन दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए यहाँ पर 21 मार्च के दिन ये मनाया जाता है, लेकिन कहीं पर भी ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं दे रखा है। हो सकता है वो 2 मार्च या 21 मार्च हो, लेकिन सही आंसर आपका होगा 21 मार्च। इसका आगे चलते हैं हम। फोर्थ वाला हमारा क्वेश्चन है भारत का पहला पर्यावरण आंदोलन था, तो इसका आंसर होगा चिपको आंदोलन या फिर चिपको मूवमेंट यहाँ पर लिखा है। ग्वारपाठा का वैज्ञानिक नाम है। फिफ्थ वाला हमारा क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा एलोवेरा और हिंदी में एलोवेरा। उसके बाद है शांत घाटी, साइलेंट वैली, कहाँ पर है? केरल में है। कहाँ पर है ये? केरल में। सेवंथ वाला हमारा क्वेश्चन है पॉलीथीन डैश का बहुलक है, तो किसका है? एथीन। किसका है? एथीन। इसके बाद एट्थ वाला क्वेश्चन है कैंसर के उपचार में उपयोगी है, तो नीम की पत्तियां कैंसर के उपचार में उपयोगी होती है। इसके बाद है भूकंप मापन में उपयोगी उपकरण को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? सिस्मोमीटर। देन उसके बाद लास्ट वाला क्वेश्चन है सुनामी किस भाषा का शब्द है? Tsunami is a word dash language, तो जापानीज वर्ड है ये। कौन सी भाषा का शब्द है? जापानीज भाषा का शब्द है। सेकंड हमारा क्वेश्चन है एक वाक्य में उत्तर या एक शब्द में उत्तर दीजिए। सदाबहार का वैज्ञानिक नाम है, तो सदाबहार जो हमारा सदाबहार जो हमारा होता है उसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? कैथारेंथस, और इंग्लिश में इसकी स्पेलिंग यहाँ पर लिखी हुई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। देन उसके बाद है उत्पादक कौन है? प्रोड्यूसर्स, तो कौन है? ग्रीन प्लांट्स, यानी कि हरे पौधे। आगे चलते हैं। क्वेश्चन है डेसिबल क्या है? What is decibel? तो हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे ध्वनि की तीव्रता मापने की इकाई को डेसिबल कहते हैं, जबकि इंग्लिश में होगा sound is measured in unit called decibel. Then उसके बाद अगला क्वेश्चन है हमारा सफेद चीतों के लिए प्रसिद्ध राष्ट्रीय नेशनल पार्क कौन सा है? तो ये कौन सा है? हमारे एमपी में ही है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ नेशनल पार्क। देन उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है पिस्टिया किस प्रकार का पौधा है? Pistia, which type of plant is pistia? तो पिस्टिया कैसा पौधा है? जलीय पौधा है, एक्वाटिक प्लांट है। इसके बाद सिक्स्थ वाला हमारा क्वेश्चन है भारत का राष्ट्रीय जल जीव कौन सा है? तो कौन सा है? गंगा डॉल्फिन। गंगा नदी में पाई जाने वाली डॉल्फिन जो है वो हमारा राष्ट्रीय जलीय जीव है। इसके बाद है भोपाल गैस ट्रेजेडी या फिर त्रासदी कब हुई थी? तो कब हुई थी? 1984 में हुई थी। तो यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में एक जैसा ही लिखना है, 1984। देन उसके बाद है सीएनजी का पूरा नाम लिखना है। What is the full form of CNG? तो सीएनजी का फुल फॉर्म होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। इसको भी हिंदी और इंग्लिश में एक जैसा ही लिखना है। देन उसके बाद है हमारा बायोगैस में कौन सी गैस पाई जाती है? तो कौन सी गैस पाई जाती है? मीथेन गैस पाई जाती है। इसके बाद टेंथ वाला क्वेश्चन है, एड्स का पूरा नाम बताइए। तो एड्स का पूरा नाम होता है एक्वायर्ड इम्यून डिफिशियंसी सिंड्रोम, ये इसका आंसर होगा। यहाँ पर इसकी स्पेलिंग लिखी हुई है, आप देख सकते हैं। देन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि preboard के जो पेपर है इनके सॉल्यूशन हम लगातार यहाँ से डाल रहे हैं, ताकि आपको मिल पाए, आप जल्दी से जल्दी उसको कर पाएँ। आगे चलते हैं। अब है हमारे पास रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, फिल इन द ब्लैंक्स. तो फर्स्ट वाले लिखा हुआ है सुंदरवन डेल्टा किस राज्य में, तो किस राज्य में है? पश्चिम बंगाल। हिंदी मीडियम में हम पश्चिम बंगाल लिखेंगे, जबकि इंग्लिश में लिखेंगे वेस्ट बंगाल। देन उसके बाद आगे चलते हैं, मूत्रालयों में तीक्ष्ण गंध का कारण कौन सी गैस होती है? तो इसको इंग्लिश में हम बोलेंगे gas is which gas is causes by pungent smell in urinals. तो कौन सी गैस है वो? अमोनिया गैस है। देन उसके बाद थर्ड वाला क्वेश्चन है formula of the ozone. Ozone का सूत्र क्या होता है? ओ थ्री। क्या होता है? O three. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा the flood is a disaster, यानी कि बाढ़ एक आपदा है। तो कैसी आपदा है ये? प्राकृतिक यानी कि नेचुरल डिजास्टर है। फिफ्थ वाला हमारा क्वेश्चन है डीडीटी कॉजेस पॉल्यूशन। डीडीटी के कारण कौन सा पॉल्यूशन होता है? वैसे तो वाटर, एयर, पर सबसे ज्यादा जो होता है मृदा, मतलब सॉइल, सॉइल पॉल्यूशन होता है। देन ये हमारे पांचों क्वेश्चन हो चुके हैं। इसके बाद हम आगे चलते हैं। चलिए सिक्स्थ वाला जो क्वेश्चन है, रेडियोधर्मी प्रदूषण नापने की इकाई है। The unit of measurement of radioactive pollution is becquerel, और इस इंग्लिश में इसकी स्पेलिंग होती है B E C Q U E R E L. Then हम आगे चलते हैं, सेवन्थ वाला हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन है नीम में तत्व पाया जाता है, नीम में कौन सा एलिमेंट पाया जाता है? तो देखिए इसका आंसर हमें अभी तक नहीं मिला है, अगर आपके पास हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। एट्थ वाला क्वेश्चन है हमारे पास, को जल नीम भी कहा जाता है, कौन सा ऐसा पौधा है जिसको जल नीम कहते हैं हम? तो ब्राह्मी, तो हम जल नीम भी कहते हैं। देन इसके बाद है पृथ्वी सम्मेलन किस नगर में हुआ था, या फिर earth summit was organise in city, कौन सी सिटी में हुई थी? Rio de Janeiro. देखिए इसका रियो डी जेनेरियो होता है इंग्लिश में और रियो डी जेनेरो होता है हिंदी में, तो अलग-अलग नाम हो सकते हैं। देन आतंकवाद आपदा है, टेररिज्म इज ए डिजास्टर, तो मानव जनित, ह्यूमन मेड, तो यहाँ पर ह्यूमन मेड आंसर होगा। देखिए जैसा कि आपको पता है कि हमारा हिंदी और मैथ्स का पेपर हो चुका है, तो उसकी वीडियो, अ, हमारी चैनल पर है, आप देख सकते हैं सॉल्यूशन की पूरी वीडियो।
देन उसके बाद हम आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, सत्य असत्य, ट्रू फॉल्स। तो देखिए यहाँ पर हम करेंगे ट्रू फॉल्स। तो फर्स्ट वाले क्वेश्चन है हमारा, सौर ऊर्जा एक नवीनीकृत स्रोत है, solar energy non renewable resources, तो ये बिल्कुल गलत बात है, तो यहाँ पर असत्य यानी कि फॉल्स होगा। Petroleum is a fossil fuel, petroleum जीवाश्म ईंधन है, तो ये बिल्कुल सही बात है, तो सत्य होगा इसके लिए। डीडीटी इज अ इंसेक्टिसाइड, ये क्या एक कीटनाशक है, बिल्कुल सही बात है। देन इसके बाद हम आगे चलते हैं, आंवला विटामिन डी का स्रोत है, आंवला is a source of vitamin D, बिल्कुल गलत बात है क्योंकि विटामिन सी का स्रोत होता है। चलिए आगे चलते हैं, फिफ्थ वाला हमारा क्वेश्चन है, मालवी ऊंट बालाघाट जिले में पाए जाते हैं, तो ये बिल्कुल गलत बात है, असत्य होगा इसमें। देन सिक्स्थ वाला क्वेश्चन है, हाइड्रीला एक जलीय पौधा है, यानी कि hydrilla is a hydrophytic plant, तो बिल्कुल ये सही बात है, तो इसमें सत्य हो जाएगा। देन सेवन्थ वाला क्वेश्चन है हमारा, त्रिफला औषधि आम पौधे से प्राप्त होती है, तो ये बिल्कुल गलत बात है, यहाँ से ये नहीं होती आम के पौधे से, तो इसमें असत्य आ जाएगा। एट्थ वाला क्वेश्चन है, राजहंस मध्य प्रदेश का राष्ट्रीय पक्षी है, तो ये बिल्कुल गलत बात है, ये भी इसमें असत्य आ जाएगा। इसलिए क्वेश्चन नंबर नाइन जो है हमारा है, जाइलम उत्तक जंतुओं में पाया जाता है, तो ये बिल्कुल गलत बात है, जो जाइलम टिश्यू होता है वो एनिमल में नहीं प्लांट में पाया जाता है, तो इसमें असत्य लिखेंगे। देन उसके बाद टेंथ वाला क्वेश्चन हमारा, गुजरात का भुज नगर भूकंप से तबाह हो गया था, तो बिल्कुल सही बात है, तो इसमें क्या आएगा हमारे पास सत्य, तो टेंथ वाले क्वेश्चन का क्या होगा सत्य। इसके बाद है अब मैच द कॉलम, तो चलिए मैच द कॉलम स्टार्ट कर लेते हैं फटाफट से। फर्स्ट वाले का आंसर होगा, फर्स्ट वाला क्वेश्चन है हमारा रैली फॉर द वैली, तो इसका आंसर होगा मेघा पाटकर। सेकंड वाला है नर्मदा बचाओ, तो इसका आंसर होगा बाबा आमटे। थर्ड वाला है अप्पिको आंदोलन, तो इसका आंसर होगा पांडुरंग हेगड़े। देखिए ये इंग्लिश में भी इसके सामने जस्ट लिखे है, मैं यहाँ पर पढ़ नहीं रहा हूँ। तरुण भारत संघ, इसका आंसर होगा राजेंद्र सिंह। देन फिफ्थ वाले का आंसर होगा चिपको आंदोलन, जो कि क्वेश्चन है हमारा, इसका आंसर होगा गोरा देवी। सिक्स्थ वाले का आंसर होगा हरित क्रांति वाले का एम एस स्वामीनाथन। देन उसके बाद सेवंथ वाला है श्वेत क्रांति, इसका आंसर होगा डॉक्टर वर्गीस कुरियन। देन उसके बाद हम आगे चलते हैं, एट्थ वाले का आंसर होगा सरदार सरोवर वाले का अरुंधति रॉय। नाइन्थ वाले का होगा वनराई संस्था, जो कि किससे रिलेटेड है, मोहन धारिया इसके संस्थापक थे। और टेंथ सबसे लास्ट है विल्सम, इसका आंसर होगा विल्सम। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि सारे सॉल्यूशन आप जल्दी से जल्दी देख पाएँ। Thank you.